तो बच्चों यहाँ पर हम लोग डिस्कस करेंगे कि कैसे प्रूफ किया जाए कि जो पाथ होता है projectile motion में वो कैसा होता है, parabolic nature का होता है। मींस क्वेश्चन में आपको कहा जाएगा prove that path of projectile is parabolic in nature. कैसे प्रूफ करेंगे? तो सबसे पहले तो आपको डायग्राम ड्रॉ करना है। डायग्राम में आप देखिए दो एक्सिस दिखाई पड़ रही होंगी, एक वाई एक्सिस है और एक एक्स एक्सिस है। ठीक है, यहाँ से एक projectile ओ पॉइंट से फेंका गया और projectile देखिए एक पाथ को कवर कर रहा है, कुछ इस तरीके का पाथ बनता है projectile का, बॉडी का। अब देखिए यहाँ पर दो बातें आपको समझनी। पहली चीज़, जिस इनिशियल वेलोसिटी से projectile थ्रो किया गया है वो क्या है, यू है। U is the initial velocity with which the projectile is thrown. और जो projectile जिस वेलोसिटी से फेंका गया है यू वेलोसिटी से, वो कितना एंगल बना रही है horizontal के साथ, तो एंगल बना रही है थीटा। थीटा एंगल बन रहा है किसके साथ, horizontal के साथ। ठीक है, तो सबसे पहले ये समझिए कि यहाँ पर जो u है, मतलब इनिशियल वेलोसिटी, इसके दो कंपोनेंट होंगे, एक x की तरफ होगा और दूसरा y की तरफ होगा। जो x की तरफ कंपोनेंट हो जाएगा, क्योंकि ये u था, ये थीटा है, तो ये हो जाएगा u cos theta. तो ये u cos theta हो गया जो horizontal की तरफ है, और जो वर्टिकल की तरफ कंपोनेंट होगा इनिशियल वेलोसिटी का, वो क्या हो जाएगा, u sin theta हो जाएगा। ठीक है, तो u cos theta u sin theta में आपने कन्वर्ट कर लिया। इसके बाद क्या करना है, अब आप ये समझिए कि x कंपोनेंट जो होता है वेलोसिटी का, वो हमेशा क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। इसका मतलब u cos theta की वैल्यू पूरे मोशन के दौरान क्या रहती है, कांस्टेंट रहती है, सेम रहती है, उसमें कोई चेंजेस नहीं होंगे। लेकिन y कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी जो होगा, मतलब u sin theta होगा, ये लगातार क्या होता रहेगा, चेंज होता रहेगा। और चेंज इसलिए होता रहेगा क्योंकि नीचे की ओर एक एक्सेलरेशन लग रहा है, which is acceleration due to gravity. ठीक है, तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की वजह से u sin theta वाला कंपोनेंट चेंज होता रहता है, या ये कह सकते हैं कि u जो, जो वेलोसिटी y डायरेक्शन में है बॉडी की, वो हर पॉइंट पे क्या रहती है, चेंज होती रहती है। तो हम लोग सबसे पहले एक, एक सिंपल सा फॉर्मूला यूज़ करेंगे। मान लीजिए O पॉइंट से, ठीक है, ये A पॉइंट है, तो O से A तक आने में जो projectile को टाइम लगा, ठीक है, इसको अज्यूम कर लेते हैं क्या टाइम लगा, टी टाइम लगा। ठीक है, तो अगर हम लोग एक्स कंपोनेंट को कंसीडर करें, एक्स कंपोनेंट को अगर कंसीडर कर रहे हैं, तो हम लोग को क्या पता रहेगा, हम लोग को पता रहेगा कि एक्स कंपोनेंट में जो डिस्टेंस कवर हुई है उसका फॉर्मूला क्या है, distance equal to speed into time. तो स्पीड क्या हो जाएगा, u cos theta, क्योंकि एक्स कंपोनेंट में है, और टाइम क्या हो गया, टी हो गया। तो यहाँ से सबसे पहले क्या करना होता है, तो टाइम की वैल्यू निकालनी होती है। तो टाइम आ जाएगा x upon u cos theta. ये इक्वेशन नंबर वन हो गई जो भी हम लोग ने निकाली। ठीक है, इसके बाद क्या करना होगा, इसके बाद सिंपल सा और काम करना है, y कंपोनेंट में यही सेम इक्वेशन निकालेंगे, लेकिन क्योंकि y कंपोनेंट में आपको पता है कि एक्सेलरेशन है, तो वहाँ पर जो डिस्प्लेसमेंट मिलेगी y, ठीक है, y क्या है, डिस्प्लेसमेंट अलोंग y एक्सिस। इसके लिए हम लोग फॉर्मूला सिंपल नहीं यूज़ कर सकते कि distance is equal to speed into time, क्योंकि एक्सेलरेशन हो रहा है। तो यहाँ पर फॉर्मूला यूज़ होता है s is equal to U T plus half A T square, जो कि सेकेंड इक्वेशन ऑफ मोशन है। तो ये हो जाएगा U T plus half g t square. अब यहाँ पे कुछ बातें आपको समझनी है, क्योंकि बॉडी ऊपर जा रही है, एक्सेलरेशन नीचे लग रहा है, तो यहाँ पर पॉजिटिव ना होके किधर होगा, निगेटिव होगा, क्योंकि आप देख सकते हैं बॉडी ऊपर जा रही है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी नीचे लग रहा है, दोनों अपोजिट डायरेक्शन है, तो यहाँ पे माइनस हो गया। Y क्या है, तो y डायरेक्शन के अलोंग डिस्प्लेसमेंट है। अब देखिए y डायरेक्शन के अलोंग अगर आप वेलोसिटी देखेंगे तो u नहीं है, क्या है, u sin theta. तो आप यहाँ पे u की जगह क्या पुट कर देंगे, u sin theta into t minus half g t square हो जाएगा, minus half g t square हो गया, ये y की वैल्यू आ गई, ठीक है। अब समझिए यहाँ पर भी आपको t दिखाई पड़ रहा है, यहाँ पर भी t दिखाई पड़ रहा है। आपको क्या करना है, इस t को इस इक्वेशन में पुट करना है। तो इसको मान लीजिए पहले this is equation number 2, ये इक्वेशन नंबर 2 हम लोग ने मान ली। अब क्या करेंगे, putting the value of time in equation number 2, ठीक है, इसको आप लिख लीजिएगा, putting the value of time in equation number 2, क्या मिलेगा, देखिए ये मिल जाएगा y is equal to u sine theta, multiply किससे होगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा, टाइम कितना है, x upon u cos theta minus half g into time की जगह फिर से आप क्या पुट कर दीजिए, टाइम की जगह आप पुट कर लेंगे x upon u cos theta. थोड़ा सा रुक रहा है एक मिनट, तो देख सकते हैं यहाँ पर u sine theta into x upon u cos theta हो गया, माइनस हाफ जी, अब t की जगह क्या पुट कर दीजिए, x upon u cos theta, तो यहाँ पर टाइम की जगह आ जाएगा x upon u cos theta, यहाँ पुट कर लीजिए x upon u cos theta, और इसका क्या हो जाएगा, होल स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि आप देख सकते हैं टाइम का स्क्वायर है, तो इसका आपने क्या कर दिया, होल स्क्वायर कर दिया। इसके बाद इधर की ओर कर देते हैं, तो देखिए फाइनल आंसर क्या बन जाएगा, y is equal to, अब देखिए sine theta upon cos theta tan theta हो जाएगा और u और u कट जाएगा, ठीक है, तो x tan theta हो गया, ठीक है, माइनस न्यूमरेटर में देखेंगे g है और ये x का स्क्वायर है, तो बन जाएगा जी एक्स स्क्वायर, ठीक है, अपॉन ये 2 है, ये u स्क्वायर हो जाएगा, कॉस स्क्वायर थीटा हो जाएगा, तो बन जाएगा 2, ठीक है, u square cos square theta, तो 2 u square cos square theta. तो आपका फॉर्मूला बन गया x y is equal to x tan theta minus g x square upon two u square cos square theta, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा derivation हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से देखिए क्या मिल रहा है, यहाँ से देखने को मिल रहा है कि एल एच एस पे जो y की डिग्री है वो क्या है, 1 है। Y की डिग्री आपको 1 दिखाई पड़ रही होगी, और जो x की डिग्री है यहाँ पर 1 है और यहाँ पर 2 दिखाई पड़ रही है, तो x की डिग्री मैक्सिमम होती है तो उठ जाएगी 2। अब क्या दिखाई पड़ा कि y directly proportional to x square, और जब भी y का कंपोनेंट एक्स स्क्वायर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है तो इसका मतलब क्या होता है कि जो पाथ होगा या जो ग्राफ होगा वो कैसा होगा, parabolic होगा, ठीक है। तो आप लिख देंगे इसके बाद सिंपल कि since y directly proportional to x square therefore the path of projectile is parabolic in nature. तो इतना आपको derivation सिंपल सा करना है। ये पूरा derivation है किसका, To prove that path of projectile is parabolic in nature. ठीक है, इसके बाद जो हम लोग derivation लेके आएंगे वो Time of Flight का होगा, Maximum height का होगा और Range का होगा।